नमस्कार दोस्तों, Lifeline Astro चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज एक विषय पर चर्चा करेंगे जो बहुत गंभीर विषय होता है। अगर ये बाधा उत्पन्न हो जाती है कुंडली में, योग बन जाता है अगर गलत, तो व्यक्ति जो होता है काफ़ी परेशान रहता है। और अगर ये योग अच्छा बन रहा है तो बहुत ही अच्छी बात होती है। ये योग है संतान प्राप्ति का योग कुंडली में बनना, ये पांचवें भाव से बनता है। तो आइए जानते हैं संतान प्राप्ति के योग के बारे में। इसमें जो होता है लग्न कुंडली या चंद्र कुंडली से पंचमेश जो होता है पांचवा भाव, इसका मतलब पांचवें भाव से है। पांचवा भाव का स्वामी या फिर गुरु यदि केंद्र त्रिकोण धन भाव में बैठे हों और अस्त नीच के या फिर शत्रु क्षेत्री ना हो, शुभ ग्रहों की दृष्टि या योग प्राप्त होता हो, कोई योग प्राप्त हो रहा है, ऐसा पंचम भाव अगर हो तो आप समझ लीजिए यह अच्छा है। इसके अलावा लग्नेश या पंचमेश यदि एक साथ हों या कोई संबंध करते हों या परस्पर दृष्टि करते हैं या एक दूसरे की राशि में हो तो भी पुत्र प्राप्त योग बनता है, पुत्र प्राप्त होता है। कुंडली के माध्यम से आइए समझते हैं। ये कुंडली जो है दो पुत्रों के पिता की कुंडली है। इस कुंडली में पंचमेश बुध शुभ भाव में है। पंचमेश बुध जो है इसमें शुभ भाव में है, गुरु शुभ भाव में है। इसके अलावा चंद्र कुंडली में पंचमेश शनि पंचम में ही है, तो संतान होना मतलब दर्शाता है, सुनिश्चित करता है। पंचम भाव में, पंचम भाव जो होता है उसमें अल्पसुत राशि होती हैं कुछ, अगर उस भाव में ये राशि आ जाती हैं तो संतान कम होना प्रकट करता है। ऐसा माना गया है, विद्वानों के द्वारा बताया गया है कि अल्पसुत राशि जो होती हैं अगर इसमें है तो संतान कम होना माना गया है। ये अल्पसुत राशि होती हैं दो, दो छः आठ पाँच राशियाँ, ये अगर पांचवें भाव में है तो कम संतान होना बताया गया है। पंचम भाव में यदि पाप ग्रह बैठे हों तो उसका क्या मतलब होता है? मंगल हैं, मंगल को पाप ग्रह माना गया है, और भी पाप ग्रह होते हैं, तो अगर ये पंचम भाव में है तो उसका क्या मतलब होता है? पाप ग्रह भी पुत्र कारक होते हैं। पंचम भाव का यदि स्वामी जो है पाप ग्रह है तो पुत्र प्राप्त होता है, लेकिन उसके साथ स्वक्षेत्री और उच्च मित्र क्षेत्र को भी देखना चाहिए। अब ये इसी प्रकार की कुंडली है। इस कुंडली में पंचम भाव का स्वामी मंगल है, लेकिन मंगल पाप ग्रह से ग्रसित है, इसके साथ में राहु और शनि है, लेकिन संतान अवश्य होगी, क्योंकि लग्न से पंचमेश व गुरु शुभ भाव में है, अनुकूल योग है। गुरु से पंचमेश स्वयं गुरु है, यह एक विशेष अनुकूल योग है। चंद्रमा से देखने पर पांचवें भाव का स्वामी शुक्र है और लग्नेश त्रिक भाव में है, यह प्रतिकूल योग है। एक प्रतिकूल योग व एकाधिक अनुकूल होने से संतान होना स्पष्ट है। कुंडली जिस व्यक्ति की है उसके दो पुत्र हैं। देखने पर पंचम भाव में अल्पसुत वृश्चिक राशि है, दो छः पाँच आठ राशियां कम संतान वाली राशियां हैं। पंचम में कम संतान वाली राशियां हों तो संतान कम होती है और बहुत देर से संतान होती है। विवाह के चार साल बाद इन्हें संतान हुई। इसी प्रकार से प्रयत्न पूर्वक संतान होने का योग होता है, मतलब कठिनाइयों से संतान होने का योग होता है कुंडली में। तो ऐसी कुंडली कौन सी होती है? तो पंचम में सूर्य दो छः आठ पाँच राशियों में हो, शनि अष्टम में हो, मंगल लग्न में हो, तो ये कंडीशन आती है। एक आठ बारह भाव में क्रमशः शनि गुरु व मंगल हो और पंचम में अल्पसुत राशि हो तो भी ये कंडीशन बनती है। चंद्रमा ग्यारहवें भाव में बृहस्पति से पांचवें घर में पाप ग्रह हो और लग्न में कोई ग्रह हो, कई ग्रह हो, मतलब लग्न में कोई ग्रह नहीं, सॉरी, लग्न में कई ग्रह हो तो भी ये कंडीशन बनती है। इन तीनों योगों में बहुत समय बाद संतान होती है। तो इसी प्रकार से कुंडली में योग बनते हैं, कम संतान के योग और पाप ग्रह जो होते हैं उनसे संतान के योग और संतान प्राप्त के योग कैसे बनते हैं, ये कुंडली के द्वारा फलित किया गया है। विद्वानों ने अपने अपने मत दिए हैं इनके बारे में, बहुत से सूत्र बताए हैं, उसमें से कुछ आपको आपके सामने हमने रखे हैं। तो मित्रों, इसके बाद फिर चर्चा करेंगे, अच्छे अच्छे टॉपिकों पर चर्चा होती रहेगी। तो अगर आपने Lifeline Astro चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया Lifeline Astro चैनल को सब्सक्राइब कर दें और हमारे चैनल से जुड़ जाएं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद मित्रों।